अभी यह सेशन में हम देखेंगे सम्मोहन मतलब हिप्नोटिज्म के क्या क्या उपयोग हो सकते हैं, कहाँ कहाँ इस्तेमाल किया जा सकता है। तो नंबर 1, न्यूरोसिस जो है, न्यूरोटिक डिसऑर्डर्स, उसमें सम्मोहन का उपयोग न्यूरोटिक डिसऑर्डर का उपचार करने के लिए होता है। न्यूरोसिस में फिर एंजाइटी है, डिप्रेशन, फिर स्टैमरिंग स्टटरिंग है जिसमें बातचीत करने के समय अटकते अटकते कोई बातचीत करता है, नींद नहीं आना, या फिर हिस्टीरिया है। तो ऐसे जो बहुत माइनर तरह के जो प्रॉब्लम्स है, न्यूरोटिक डिसऑर्डर जो है, तो उसमें सम्मोहन का उपचार करके लोगों को फायदा होता है। नंबर 2, साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर्स मतलब मनोशारीरिक आजार। मनोशारीरिक बीमारियां जो है वो मनोशारीरिक बीमारियों में साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर में सम्मोहन का उपचार किया जा सकता है। क्या होता है कि जैसे दमा है मतलब अस्थमा है, हार्ट अटैक्स, फिर पेट के विकार, फिर ईचिंग मतलब खुजाना पूरे बॉडी के ऊपर ईचिंग हो जाना, या फिर सरदर्द जैसे बीमारियां हैं। तो ऐसी जो बीमारियां हैं जिसमें बीमारी है बॉडी की मगर उसका ओरिजिन है साइकी में, क्योंकि ये सभी जो बीमारियां हैं जिसमें सब तरह की जांच किया उसके बाद में भी कुछ मिलता नहीं है, जैसा कि पेट के विकार है। अब पेट के विकार में पेट का फूलना, एसिडिटी, फिर ज़्यादा बार लेटरिन को जाना, या फिर कॉन्स्टिपेशन हो जाना मतलब शौच नहीं होना, फिर पेट में दर्द, फिर अनाज ऊपर ऊपर आना या हिचकी लगना, ऐसे काफ़ी सारे जो पेट विकार है। तो पेट विकार सभी तरह की जांच करने के बाद में कुछ नहीं मिलता तो फिर उसका कारण साइकोलॉजिकल ऐसा माना जाता है और उसके ऊपर सम्मोहन उपचार का फायदा होता है। तो ऐसे जो भी मनोशारीरिक बीमारियां हैं जिसमें डॉक्टर ये बोलते हैं कि नहीं कुछ नहीं है, ज़्यादा चिंता मत करो, ये बीमारी है शरीर की मगर मिल नहीं रहा कुछ भी, वो बीमारियों में सम्मोहन का फायदा होता है। अच्छा, ये बीमारी में ऐसा नहीं है कि दवाई बंद हो जाएंगी, दवाई का डोज जो है, दवाई की मात्रा 50% कम हो सकती है यदि हम सम्मोहन उपचार करते हैं तो। नंबर 2 है साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर्स या मनोशारीरिक बीमारियां। तो नंबर 3 जो है वो है थोड़ी ज़्यादा न्यूरोटिक डिसऑर्डर, मतलब ज़्यादा दिखने वाली जैसी ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर है। अब ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर मतलब बार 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 वही विचार आना, बार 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 वही कृति करना, हाथ धोना, फिर आगे पीछे करना, बार बार कोई चेक करना, ऐसी चीज़ें, मतलब ऐसी जो आदतें हो जाती कि बस वही विचार घूमते रहता दिमाग में, कोई भी एक आधा विचार घुस गया अंदर, दिन भर वही चलेगा, बाकी कोई सोचता ही नहीं है। या साफ सफाई का बहुत ज़्यादा ऑब्सेशन है, तो ऐसा जो ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर है उसमें सम्मोहन उपचार से फायदा होता है। तो नेक्स्ट है फोबिक डिसऑर्डर्स, phobia. तो phobia में मतलब डर है, जैसा बाहर जाने का डर, ऊंचाई पे जाने का डर, ओपन स्पेसेस में जाने का डर, खुली जगह पे जाने का डर, अकेले बैठने का डर, ऐसा phobia होता है। ट्रैवल करने का, ट्रेन में जाने का डर, कार में सफर करने का डर, ऐसे जो फोबिक इलनेस जो है, phobia है, भयगंड, उसमें सम्मोहन उपचार का फायदा होता है। फिर पांचवा है panic अटैक्स। panic अटैक मतलब ऐसे अटैक लोगों को आते हैं कि जिसमें एकदम ऐसा बहुत जोर से ऐसी घबराहट आ जाएंगी, दिल धड़कना चालू हो जाएगा, इतनी बेचैनी, यहाँ से उधर, उधर से उधर, ऐसा हो जाएगा, रेस्टलेस हो जाएगा और उसको ऐसा लगता है कि भाई मैं मर जाऊंगा। तो वो दौड़ता है, हॉस्पिटल की तरफ जाएगा, वहाँ एडमिट हो जाएगा, या उसको इतनी घबराहट होती है कि एक जगह बैठ भी नहीं सकता और वो अटैक 10-15 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा चलता है और एकदम ऐसा लगता है कि अभी मेरी जान निकल जाएगी। ऐसे panic अटैक होते हैं तो उसमें सम्मोहन उपचार का फायदा होता है। फिर पर्सनैलिटी डिसऑर्डर मतलब व्यक्तिमत्व दोष। कुछ व्यक्तिमत्व ऐसे रहते हैं कि शकीले स्वभाव के हैं, फिर कुछ व्यक्तिमत्व है डिप्रेसिव, कुछ है एंक्शियस, कुछ है ऑब्सेसिव पर्सनैलिटीज, कुछ है स्किज़ॉइड पर्सनैलिटीज। तो ऐसे हमको दिखता है कि कुछ तो भी गड़बड़ है, इसके व्यक्तिमत्व में फॉल्ट है। कुछ हाइपोमेनिक रहते हैं, कुछ बहुत ज़्यादा जोर से चिल्लाना चीखना ऐसा काम करते रहते हैं, ऐसा। तो ऐसे जो पर्सनैलिटी डिसऑर्डर जो है उसमें सम्मोहन का उपचार किया जा सकता है। बच्चों के पढ़ाई के बारे में, पढ़ाई में सम्मोहन उपचार का फायदा होता है, सम्मोहन से फायदा होता है। जैसा पढ़ाई याद नहीं रहना, फिर एग्जाम में भूल जाना, एग्जाम के टेंशन से पढ़ाई नहीं होना, या एग्जाम हॉल में भूल जाना, या प्रैक्टिकल्स में भूल जाना, ऐसे इसमें जो बच्चों की पढ़ाई के लिए ये सम्मोहन उपचार काम में आता है। फिर बच्चों की जो समस्या है उसके लिए सम्मोहन उपचार का फायदा। बच्चों की समस्या क्या होती है? स्कूल का डर, स्कूल phobia, या स्टैमरिंग के प्रॉब्लम, मतलब अटकते हुए बोलना, या फिर रात में पेशाब करना कपड़े में, या बिस्तर में पेशाब करना, या एक अनामिक डर उनके मन में रहना, बच्चों के डिप्रेशंस। तो ऐसे जो बच्चों की जो मानसिक बीमारियां जो है, ऐसा उसमें कुछ बिहेवियरल प्रॉब्लम्स भी आते हैं, वर्तणूक उपचार, उसके लिए सम्मोहन का फायदा होता है। वर्तणूक यदि प्रॉब्लम है तो उसमें सम्मोहन का फायदा होता है। तो ऐसे जो बच्चों के प्रॉब्लम है, बच्चों की समस्या जो है, मानसिक समस्या, उसमें सम्मोहन का फायदा होता है। फिर नेक्स्ट, लोगों को स्टेज फियर है, कॉन्फिडेंस नहीं है, स्टेज के ऊपर जाने से बहुत डरते हैं और स्टेज पर जाना और वहां उनको जमता ही नहीं है, क्योंकि उनका कॉन्फिडेंस ही नहीं है। लोगों के सामने खड़े रहे तो उनके पैर कांपना चालू हो जाएंगे और हाथ कांपेंगे, जो बोलना है सब भूल जाएंगे। तो जहां जहां भी कॉन्फिडेंस नहीं है, स्टेज फ्राइट है या स्टेज phobia है, उसमें सम्मोहन का उपचार का फायदा होता है। फिर स्पोर्ट्समैन जो है उनको फायदा होता है। क्या होता है, जो स्पोर्ट्समैन है उनको सम्मोहन सिखाया जाता है, सेल्फ hypnosis. जैसा कि यदि वो रिलैक्स होके यदि खेलते हैं, दिमाग रिलैक्स करके, पूरा फोकस रिलैक्स, बिना टेंशन का, पूरा उनका ख्याल जो है वो पूरा आउट है, मतलब जहां बॉल समझो क्रिकेट है वो बॉल के ऊपर है, मतलब बाहर है ना कि अंदर है दिमाग में, अब मेरा क्या होगा, मैं खेल सकूंगा कि नहीं खेल सकूंगा, मेरी बैटिंग आएंगी तो मैं क्या करूंगा, अभी मतलब अंदर बहुत सोच रहे हैं, डेफिनेटली वो आउट हो जाएगा। तो सम्मोहन हिप्नोटिज्म से उनको बाहर फोकस करना, ना कि अंदर, उसका ट्रेनिंग दिया जा सकता है और वो अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। फिर लैंगिक समस्या जो है, जैसा साइकोजेनिक इंपोर्टेंस है, नपुंसकत्व, जहाँ सेक्स कर नहीं पाते और वहाँ उनको परफॉर्मेंस एंजाइटी है, मैं कर सकूंगा कि नहीं कर सकूंगा, ये डर के मारे वो कर नहीं सकते हैं सेक्स। या फिर प्रीमैच्योर इजैकुलेशन है, शीघ्र पतन, वहां भी ऐसा इतना टेंशन, इतना एक्साइटमेंट, इतना डर उनको लगता है कि जल्दी वीर्य का पतन हो जाता है। तो वो केसेस में मतलब साइकोजेनिक इंपोर्टेंस, प्रीमैच्योर इजैकुलेशन, इसमें सम्मोहन उपचार से फायदा होता है। फिर व्यसन मुक्ति, व्यसन मुक्ति में सिगरेट स्मोकिंग है, टोबैको च्यूइंग है, तंबाकू का व्यसन है, या फिर शराब का व्यसन है, तो इसमें सम्मोहन उपचार कर सकते हैं और उसमें उनका फायदा दिखता है। फिर नेक्स्ट है अंधश्रद्धा निर्मूलन। लोगों की काफी सारी अंधश्रद्धाएं रहती है, ब्लाइंड फेथ्स, और उसके वजह से वो उनको बीमारियां आती रहती है। अब उनको ये डेमोन्स्ट्रेट हम करते हैं सम्मोहन के स्टेज प्रोग्राम में कि देखो अपना जो अंतर्मन है, वो अंतर्मन को कुछ भी सजेशन दिया तो उसको वो सच लगने लगता है। तो फिर अंतर्मन को सजेशन देके कुछ कुछ बीमारियां तैयार होती है। अब जैसा कि आंग में आना, आंग में भगवान आना, देवी आना या भूत पलीत आना, तो ये जैसा subconcious mind के सजेशन से होता है। तो हम क्या करते हैं कि स्टेज प्रोग्राम में उनको वो भूत या भगवान उनके आंग में लाते हैं। तो मैं जब ये बताता हूँ, डेमोन्स्ट्रेट करता हूँ कि देखो यदि मैं भगवान को आंग में ला सकता हूँ सामने वाले के, या भूत को आंग में ला सकता हूँ, तो सच्ची है क्या भूत देखो। मतलब ऐसा अंधश्रद्धा निर्मूलन के काम में भी हिप्नोटिज्म का फायदा होता है और हम करते हैं। फिर नेक्स्ट है स्टेज प्रोग्राम्स में hypnosis वापरते हैं लोगों को डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए कि भाई हिप्नोटिज्म के क्या फायदे हैं, हिप्नोटिज्म में क्या संभव है, इसलिए स्टेज hypnosis करते हैं। और उसमें एडुटेनमेंट है, मतलब एजुकेशन प्लस एंटरटेनमेंट, वहां भी सम्मोहन का फायदा होता है। गुनहगार जो है मतलब क्रिमिनल्स, तो एकदम हार्डकोर क्रिमिनल है, उनको शायद सम्मोहित करना और जानकारी निकालना कठिन है, मगर जो हार्डकोर क्रिमिनल नहीं है, एकदम यंग है और वो मतलब कोऑपरेट कर रहे थोड़ा सा, या मतलब हिप्नोटाइज होने के लिए तैयार है, तो उनके जरिए वो उस समय क्या हुआ एक्चुअली, किस तरह का हुआ, घटना कैसी हुई, उसके बारे में हम जानकारी ले सकते हैं। तो जैसा एक जो औरत थी, उसने क्या किया है कि उसने अपने बच्चे का गला दबा दिया और उसको वो कुछ भी ख्याल नहीं आ रहा था। अब उसको वो एक्चुअली घटना कैसी हुई, एक्चुअली उसने कैसा कि अपने बच्चे का गला दबा दिया, शो तो ऐसा हो गया कि बाहर का कोई आया, बच्चे को मार के निकल गया, ऐसा मतलब लोगों को लगा। हुआ क्या कि यह औरत ने दबा दिया। अब यह औरत ने अपने खुद के बच्चे का गला कैसा दबा सकती है? तो अभी उसमें हमको यह लगा कि भाई ये एपिलेप्टिक अटैक आ गया, उसमें किया कि उसको हिस्टेरिकल अटैक आया, उसने ऐसा किया कि उसको मतलब हुआ क्या, वो जानने के लिए फिर हमने उसको बोला कि भाई आप कोऑपरेट करो और आपको हिप्नोटाइज करके देखते हैं कि उसमें से कुछ आपको समझ में आ रहा है, याद आ रहा है क्या। तो उसको हिप्नोटाइज किया और उसको पूरा सीन याद आने लगा कि उसने कैसा कैसा किया और क्यों किया। तो ऐसा मतलब क्रिमिनल जो एरिया है उसमें भी हम सम्मोहन का इस्तेमाल कर सकते हैं। वैद्यकीय क्षेत्र जो है जिसमें दांत निकालना, पेनलेस डिलीवरी करना, स्टिचेस टाके मारना, तो उसमें भी सम्मोहन का उपयोग वैद्यकीय क्षेत्र में किया जा सकता है। तो ऐसे बहुत सारे हिप्नोटिज्म के फायदे, उसका फायदा उठा के मतलब उसका उपयोग इस्तेमाल करके काफ़ी एरियाज में हम आगे बढ़ सकते हैं। वहाँ उसका फायदा लेके कुछ ना कुछ एक नव निर्माण कर सकते हैं। अभी तक जो मैंने बताया ये सब हिप्नोटिज्म के फायदे हैं, मतलब उसका इस्तेमाल हम कैसे कर सकते हैं, उसका फायदा उपचार में कर सकते हैं क्या, बीमारियों में फायदा कर सकते हैं क्या, तो ये आपने देखे। So thank you very much.